शिव महापुराण की कखा करती है तीन ब्रक्ष, तीन पशु, तीन पक्षी और तीन जलचर पित्रों के तुल्ले होते हैं बहुत ध्यान देना शिव महापुराण की इस पित्र शान्ती पित्र दोश है, इसके लक्षन के गर में अशानती होना घर में चार-पांच लोग रहे हैं, जरा-जरा सी बात में क्लेश हो, समझे लो पित्र दोश है पित्र दोश, एक रुपिया कमा कर लाओ, सवा रुपे खर्च हो को पैसा है हाथ में दिखे ही नहीं नहीं समझले ना पित्र दोश चार गें जुपान अच्छी चले बाद्टः के समय बेठना पड़े पुजांगो जाये गलस संगती में डूबफस्ता हो रहा हैं पित्र दोश.. घर के बच्चे माता-पिता का आधर ना करें सम्मान ना करें, तेज आवाज में बात करें, समझ लो पित्र दोश, पित्र दोश मालू पड़े, और इतने से भी अगर आपनी समझ सकते, परिवार पर कोई हो एक व्यक्ती, जब जब भोजन करने वेटे, तब तब उसकी ठाली में बाल आए, भले वो होटल में खाय तो भी वाला जा, वो कई खनकर है, तो वाला जा, आठ पंद्रा दिन में, चार दिन में, तीन दिन में, दो दिन में, छे दिन में, आपकी ठाली के भोजन में, अगर बाल निकल रहा है, केश निकल रहा है, समझ लिना कि पित्र आप से कुछ मांग रहा है, पित्र आप से कुछ चा को के दिया परिवार को के दिया होंतल में खाएंगा तो बाल आ चाहिए झाल कैसा कि बदल किपो में अच्छा of आच दिन में, चार दिन में, छे दिन में, ना जाना ए, कौन सी गंद की बदबूस ही आरही है, क्यों सु गंद की आरही है, समझे नोगों पित्र की छाया पढ़ रही है ये, पित्र कुछ अंट भर। आठ दिन में 15 दिन में अगर आपको नहीं आएगा तो कोई दूसरा के गर में यह बेसिज़ क्यों आ रही है कोई आतर के देगा गंद क्यों आ रही है उसका मतलब पित्र आख से कुछ मांग रही है कुछ कहना चाहे कुछ मच करो अगर ज़्यादा लगता है कि हमारे घर में पित्र दोशे पैसे नहीं आ रहा है लच्मी नहीं पिक रही पीपल के पत्ते पर श्राद पक्च की एकाद शीके दे और दोद शीके दे पीपल के पत्ते पर शहिए की साथ बिंदियां लगा दीजिए उसी पर चंदन लगा एजिए साथ , अनक्राइचावल सपे चावल उस पर रग दिजिए प्लों सपे रख दिजिए अपने पूरवजों का नाम लेकर पितरों का इसमें करकर गोत कर नाम बोल कर बेहते हुए पानी में उस पत्ते को छोड़ दी यह केवल श्रात्पक्ष में होगा एका दशी तिती के लिए बेहते पानी में छोड़ दी जिंदकी में कभी संपदा की कमी नहीं आई कि पित्र आशिरवाद देकर जरूर जाएंगे यह पक्ता है अगर क्पथ है उस पंस्काली तिल और जों एकिस वार उतार कर जोटी बहुत बीमार पड़ा रहता हो ऊही ना कोई भीमार इसको घेरी रहती हो तो बढ़के पत्ते पर काली तिल और जों रखकर पित्रों का स्मण करकर नौनी तिती के दिन 21 बार उतार कर बहते पानी में डाल दो या पीपल के पेड के निचे रख दो विमारी समाग तो हो जाएगी रोग नहीं भीर साथ अगले शराथ तक लिकर रखना कि इस पारिको करा किस्थिको करा अगली तिती तक जानना आपको रोग नहीं आएगा विमारी नहीं है कश्ट नहीं है शिव महा कुरान का भागवान शिव आनंद की राश्ट तो तीन ब्रक्ष तीन पशू तीन पक्षी और तीन जल्च ऐसे हैं जिनको पित्र माना है तो तीन ब्रक्ष कौन-कौन से हैं शासत करता है पहला फीपल, दूसरा ब्रक्ष और तीसरा बेल ब्रक्ष whole T मीन पक्ष 출aj तीन प्रक्ष तीन ब्रक्ष तीजर केसी हैं पहला प essence से है k都 करता है तेन ब्रक्ष तीन प्रक्ष तीसरा बिल्पद्र करता सब मद्धर तम्रगत करता सब कभी अनायास श्राग पक्ष में आप कुछ मीना कर पाएं कुछ मीना कर सकते हो तो एक पत्ते के ऊपर कोई सावी पत्ता लिलो चाहे पान का लेो कोई पीपल का लेो कोई पत्ते के ऊपर एक उड़ी थोड़ा मीठा थोड़ा नमकीन रखकर अपनी कामना करकर अपने पूरवज़ों के लिए इन तीन व्रक्ष के निदें इसोला स्वराद में किसी वी एक दिन आपको भोजन को रखत रहा जाए अपनी काम ना करका सुक्कन भहोगा पित्रों को शांति में तीन अब्रक्ष पित्रों के तुल्य हैं तीन पक्षी पित्रों के तुल्य हैं कवावाव हंस और गरुण एक कवा और एक स्वान कुत्ता ये दो ऐसे होते हैं जिनको 20 मिन पहले आदे घंटे पहले एक दिन पहले 24 घंटे पहले और 40 घंटे पहले क्या होने वाला होता है कववे को और स्वान को भान हो जाता क्यों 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 कि यह यम लोक में जहां यम्राज निवास करते हैं स्वान और कववा उस सिस्थान का भाग ग्रहन करते हैं और इनको ये ज्यान पूर्व से यम्राज से प्राप्त होता रहता है प्राप्त होता रहता है कोई घटना घटने वाली होती तो कुटा रोने लगता कोई घटना घटने वाली होतँ होदी तो लुद वेट जाता है कोई आ रहा है तो buy आएगा कोई भावसूचक है तो लुद आंधेगा दर्वाजे पर के जसे, उसका भी भावा ने Subscribe, लुद जाफ्ल भाव, नम्लंब, कववा विय्दा है किस इस्थान पकवा विराजस जो अदोगती में मर जाते हैं जिनको पिंड नहीं मिलता तरपण नहीं होता ब्रामन का बोज नहीं मिल पाता जो मर जाते हैं जिनका नितिम संसकार तक नहीं होता जिनकी गती विगड़ जाती है ऐसे जीव कव्य के अंश में प्रगट होते हैं जो प्यों नफल लेकर जाते हैं, पित्र लोक में जगा नहीं होती, बेपुन्थ में जगा नहीं होती कहीं अगर जगा नहीं है देव लोक में तो इनको कव्य के अंग्ष में गरून के अंग्ष में या हंस के अंग्ष में डाल दिया जाता है मारा अगला वर्णन किया तीन पश्चु कुत पुता गाय और हाथी ये पित्रों के तुल्य होते शिव महा पुरान की कथा कहती है अगर श्राग्द पक्ष में गया नहीं जा सकते तो गाय के मुख में गयासुर ने बर दिया था श्राद के समय पर जो भाग देगा उसको गया जी में पिंड करने का पुन्फल प्राब्त होगा ये गया सुर्का वर्वर गवमाता के विए था तो गाये के मुख में 16 दिन तक गया छेत्र का पिंड का भाग प्राब्त होगा कुता गाये और हग स्वान को रोटी क्यों देते हैं क्योंकि स्वान पित्रों को अपना भाग परदान कर देते हैं स्वान वाकता नहीं है चुका देता तीन जलचर है मारा जो पित्रों के तुल्ले हैं मचली कच्छुवा और नाव पिंड जो बनाए जाता है वो पानी में दिया जाता है मच्छली जिसको पाती है वो पित्रों को प्राप्रा होता हूँ कच्छुआ श्रावन के में इस सोला श्राद के अंतरगर कच्छुआ यदि आपके दिये हुए भाग को पा लेता है तो वो जीव उसी समय पर तर लगा और महाराइब नाग झाल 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 झाल